गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल gs capsule में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो please regular exam updates, current affairs और स्टडी मटेरियल के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में हम 19 July 2024 के current affairs देखेंगे जो विभिन्न कारणों से चर्चा में बने हुए। चलिए शुरू करते हैं। हाल ही हाल ही में किस राज्य ने अग्निवीरों को पुलिस भर्ती में 10% आरक्षण देने का ऐलान किया है? तो अभी हरियाणा की सरकार ने अग्निवीर जो स्कीम सरकार लेके आई थी उनको पुलिस भर्ती में 10% आरक्षण देने की बात की है। नीचे इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं क्योंकि इसमें कुछ और भी चर्चा की गई है। इसके साथ ही ग्रुप सी पदों पर होने वाली भर्तियों के लिए 5% का आरक्षण की घोषणा की गई है और इसके साथ ही उम्मीदवारों को ऊपरी आयु सीमा में भी छूट देने की बात कही गई है। इसके अलावा देखिए हरियाणा का भी एक और सिटी फेमस है फरीदाबाद, ये हमने कल कवर किया था। फरीदाबाद में एशिया की पहली प्री क्लिनिकल फैसिलिटी या सुविधा, ठीक है, एशिया की पहली है, देख लीजिए इसलिए इंपॉर्टेंट है। प्री क्लिनिकल फैसिलिटी का उद्घाटन भी डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो हमारे साइंस और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं उनके द्वारा की, किया गया था। तो हरियाणा के फरीदाबाद में यह उद्घाटन किया गया है। हाल ही में चर्चा में रही कीर्ति पहल किस मंत्रालय की पहल है? तो ये जो ministry of youth affairs and sports है, यानी खेल मंत्रालय की एक ये पहल है। अभी ओलंपिक खेल शुरू हो रहे हैं तो उसके ध्यान में रखकर ये तैयार किया गया था। पेरिस ओलंपिक के मद्देनजर सरकार के महत्वाकांक्षी Khelo India rising talent identification कार्यक्रम, तो ये है आपका कीर्ति, को केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल तथा श्रम एवं रोजगार मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया के नेतृत्व में नए सिरे से बढ़ावा मिलने वाला है। तो इसको पूरा रिस्ट्रक्चर किया जा रहा है, जिस वजह से अभी ये न्यूज में बना हुआ था। हाल ही में किस राज्य में लड़का भाऊ योजना शुरू की गई है? तो हरियाणा में, सॉरी महाराष्ट्र में अभी ये लड़का भाऊ योजना शुरू किया गया है। इसके तहत अगर आप देखेंगे तो स्कॉलरशिप देने की बात की गई है। इस योजना के तहत 12वीं पास प्रशिक्षु को छह हजार रुपए, डिप्लोमा धारक को आठ हजार रुपए और स्नातक डिग्री वालों को दस हजार रुपए प्रति माह मिलेंगे। इसके अलावा देखिए महाराष्ट्र में इससे पहले अभी एक और इंपॉर्टेंट योजना चर्चा में थी, मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना, ठीक है, ये भी अभी महाराष्ट्र सरकार की एक स्कीम है जो चर्चा में बनी हुई थी। इसके अलावा महाराष्ट्र और वजह से भी चर्चा में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी महाराष्ट्र में ही सबसे लंबी शहरी टनल या शहरी सुरंग की आधारशिला रखी है। ठाणे बोरीवली सुरंग परियोजना लगभग 16,000 करोड़ रुपए की लागत से ये बनाई जाएगी और सबसे लंबी भारत में शहरी टनल परियोजना है। इसके अलावा एक महाराष्ट्र में झील है इगतपुरी।
ठीक है, तो इगतपुरी लेक या इगतपुरी झील में अभी सेंट्रल रेलवे ने या मध्य रेलवे ने अपनी तरह का पहला तैरता हुआ सौर संयंत्र या सोलर प्लांट, ठीक है, सौर संयंत्र यहीं पर अभी एस्टेब्लिश किया है। तो इगतपुरी झील भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा महाराष्ट्र सरकार की पहली महिला मुख्य सचिव या चीफ सेक्रेटरी अभी बनी है, ठीक है, नाम है सुजाता टॉनिक, ठीक है, ये महाराष्ट्र सरकार की पहली मुख्य सचिव है, महिला मुख्य सचिव है, माफ कीजिए। पोर्ट लुइस में भारत मॉरिशस मैत्री उद्यान यानी फ्रेंडशिप गार्डन का उद्घाटन किसने किया? तो अभी जब से नया कार्यभार संभाला है, दोबारा से पुनर्नियुक्ति हुई है एस जयशंकर सर की विदेश मंत्री के पद पर, उनका ये पहला विदेशी दौरा था और उन्होंने यहाँ पर मॉरिशस में, मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुइस, यहाँ पर इन्होंने भारत मॉरिशस मैत्री उद्यान की आधारशिला रखी। इसके अलावा देखिए एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर आप पढ़ेंगे, ठीक है, साथ ही विदेश मंत्री जयशंकर ने भारत के बाहर पहले जन औषधि केंद्र का भी उद्घाटन किया, जो प्रधानमंत्री जन औषधि योजना है, जहां पर आपको पता है जेनरिक मेडिसिन बहुत हमें कम दामों पर मिलती हैं, तो भारत के बाहर यह पहला केंद्र बनाया गया है जन औषधि का मॉरिशस में, तो इसको भी आप याद रखिएगा, ये प्रश्न आपसे पूछ सकता है। पूर्वोत्तर के किसानों के लिए हाल ही में लॉन्च किए गए एन ई रेस पोर्टल का पूर्ण रूप क्या है? तो एन ई रेस पोर्टल अभी ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने लॉन्च किया है, इसका नाम है north east region agri commodity e connect, ठीक है, एन ई रेस, और जिसे क्षेत्र के किसानों को लाभान्वित करने और इसे अंतरराष्ट्रीय बाजार में उच्च मूल्य वाले बागवानी उत्पादों के केंद्र के रूप में स्थापित करने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो इसको याद रखिएगा, इसकी फुल फॉर्म आप जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है उत्तर पूर्व में कुछ ऐसे कृषि उत्पाद है जिनके अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में काफी वैल्यू है, तो उसी के लिए पोर्टल डेवलप किया गया है। Power within the leadership legacy of Narendra Modi नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये इंपॉर्टेंट है, ये बुक लिखी है डॉक्टर आर बाला सुब्रमण्यन ने, और कल नरेंद्र मोदी जी ने इसकी एक प्रति पर हस्ताक्षर किए हैं, इस वजह से ये चर्चा में है। इसके अलावा देखिए मैंने कल एक बुक आपको पढ़ाई थी, the prisoner, the prisoner of Bhopal. ये देखिए बुक जो अभी लिखी गई है ये टिम वॉकर, ये बुक अच्छी है, ये भी देखिए पूछ सकता है, टिम वॉकर सर द्वारा ये किताब लिखी गई है। और भोपाल गैस त्रासदी जो उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, इसको इस साल 40 वर्ष पूरे हो रहे हैं, तो उसी की याद में ये किताब इन्होंने लिखी है, द प्रिजनर ऑफ भोपाल। इसको भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ और जो बुक्स अभी चर्चा में रही वो मैंने नीचे डाली हैं। बुक्स मैंने जानबूझ के इंग्लिश में ही डाली हैं क्योंकि हिंदी में ट्रांसलेट करके इनको कम ही पूछता है। तो आई हैव द स्ट्रीट्स ये रविचंद्रन अश्विन और सिद्धार्थ मोंगा ने लिखी है।
Gateways to the sea launched by governor of Maharashtra Ramesh Bais के द्वारा लॉन्च की गई। The adventures of Ed a Mama Ed finds a home, ये आलिया भट्ट जी के द्वारा बुक लिखी गई है। इंडियाज ट्रेड पॉलिसी या भारत की व्यापार नीति द 1990s एंड बियॉन्ड, क्योंकि उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में हमने क्या किए थे, एलपीजी रिफॉर्म्स लेकर आए थे, ठीक है। लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन यानी उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति हमने अपनाई थी। तो उसके बाद की बात अरविंद पनगड़िया सर ने अपनी इस बुक में की है। और अरविंद पनगड़िया सर इंपॉर्टेंट क्यों है? जो हमारा सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन या सोलहवां वित्त आयोग बना है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत, जो प्रति पांच वर्ष पर प्रेसिडेंट द्वारा गठित किया जाता है, तो सोलहवें फाइनेंस कमीशन के जो अध्यक्ष हैं वो अरविंद पनगड़िया सर ही हैं। एन एंकर्ड विजन ये करुमुट्टू टी कन्नन जी के द्वारा या के टी कन्नन के द्वारा किताब लिखी गई है। तो ये बुक्स अभी चर्चा में रही। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना शुरू की है? तो ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा भी स्कीम शुरू की गई है। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो ये प्रतिवर्ष 18 जुलाई को मनाया जाता है। इसके बारे में देखिए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट इसमें फैक्ट है। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल 18 जुलाई को दक्षिण अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला के जीवन और विरासत का जश्न मनाने के लिए किया जाता है। मंडेला 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे को दक्षिण अफ्रीका के पहले लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित राष्ट्रपति चुने गए थे। उन्हें दक्षिण अफ्रीका में राष्ट्रपिता के रूप में यानी फादर ऑफ द नेशन के रूप में जाना जाता है। जैसे भारत में महात्मा गांधी जी को मानते हैं, ऐसे ही साउथ अफ्रीका में नेल्सन मंडेला जी को जाना जाता है। 2024 की इसकी थीम क्या है? गरीबी और असमानता का मुकाबला करना हमारे हाथ में है, ये इस बार इसकी थीम है। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस को आधिकारिक तौर पर 2009 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित किया गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इससे संबंधित है। और भारत से भी इनका गहरा नाता रहा है। नेल्सन मंडेला को 1990 में भारत रत्न के पुरस्कार से नवाजा गया था। इसको याद रखिएगा, साल हो सकता है आपसे पूछ ले। और ये दूसरी पर्सनैलिटी थे, सेकंड शख्सियत थे जिनको भारत रत्न से नवाजा गया था और जो विदेशी मूल के थे। इनसे पहले मदर टेरेसा, ठीक है, मदर टेरेसा जी को यह अवार्ड दिया गया था सन 1980 में भारत रत्न का, ठीक है। तो ये भारत रत्न पाने वाले दूसरे विदेशी नागरिक थे। आगे चलते हैं। हाल ही में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने किस देश में उच्च प्रभावकारिता वाली malaria vaccine R twenty one matrix M, तो देखिए सबसे पहले तो यही याद रखिएगा, R twenty one matrix M किससे संबंधित वैक्सीन है? मलेरिया से संबंधित वैक्सीन है। और अभी आइवरी कोस्ट को।
सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने ये वैक्सीन डिलीवर की है। आइवरी कोस्ट पहला देश है जिसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा विकसित आर ट्वेंटी वन मलेरिया वैक्सीन को तैनात किया गया है। और देखिए आपको पता होगा जो मलेरिया है ये प्लाज्मोडियम पैरासाइट, ठीक है, जो प्लाज्मोडियम पैरासाइट होता है कीजिए उसके कारण ये होता है। और जो फीमेल एनाफिलीज स्पेसीज है मच्छरों की, ठीक है, उसके काटने से ये होता है। और स्पेशली देखिए केवल मादा एनाफिलीज जो होते हैं वो इसके कैरियर होते हैं, जो मेल होता है मच्छर एनाफिलीज कैटेगरी का उससे ये नहीं फैलता, फीमेल एनाफिलीज के काटने से ये फैलता है। और दो स्पेशल इसके वेरिएंट हैं, पी फैल्सीपेरम यानी प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम और पी विवेक्स, ये दो स्पेशली प्रजातियां हैं जिनके काटने से ये बहुत तेजी से फैलता है या ये इसके वेरिएंट है। हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र जलवायु कोष बोर्ड की मेजबानी के लिए चुना गया है? तो अभी फिलीपींस को, जो संयुक्त राष्ट्र का क्लाइमेट चेंज फंड है उसकी मेजबानी या उसको होस्ट करने के लिए चुना गया है। तो फिलीपींस को हानि और क्षति कोष के बोर्ड की मेजबानी के लिए चुना गया है, जो जलवायु परिवर्तन से प्रभावित समुदायों की सहायता करने में एक महत्वपूर्ण कदम है और वर्ल्ड बैंक इसको चार साल के लिए टेम्परेरी रूप से देखेगा। हाल ही में खबरों में रहा चागोस द्वीप समूह किस महासागर में स्थित है? तो अभी देखिए जब एस जयशंकर सर ने मॉरिशस विजिट किया है, जहां पर हमने बताया अभी ऊपर देखा था कि उन्होंने वहां पर मैत्री उद्यान और जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया है, तो उसी दौरान चैगोस द्वीप समूह पर भी बात हुई है। चैगोस द्वीप समूह आपका यूनाइटेड किंगडम की एक ओवरसीज टेरिटरी है, यानी यूनाइटेड किंगडम के बाहर एक टेरिटरी है, क्षेत्र है जो आपके इंडियन ओशियन या हिंद महासागर में स्थित है। तो ये हिंद महासागर में स्थित द्वीप है। नीचे मैंने मैप भी लगाया है, वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये है आपका इंडिया, ठीक है, ये है मॉरिशस, और यहां पर आपको दिखेगा चैगोस आर्चीपेलागो या चैगोस द्वीप समूह, ठीक है, तो यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत ये आता है। हाल ही में किस संगठन ने वित्तीय समावेशन सूचकांक जारी किया है, यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स जारी किया है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ये इंडेक्स अभी जारी किया गया है। तो देखिए इसमें नाबार्ड भी है, आप सबको पता होगा नाबार्ड ने भी अभी एक फंड जारी किया है जिसका नाम है agree sure fund. Agree sure fund आपका साढ़े सात सौ करोड़ रुपए रुपए का एक फंड है। तो अगर ये पूछे आपसे कि एग्री श्योर कोष या एग्री श्योर फंड का भी उद्घाटन किसने किया है या किसने लॉन्च किया है, तो नाबार्ड ने इसको लॉन्च किया है।
हाल ही में खबरों में रही मैकेंजी नदी किस देश की सबसे बड़ी और सबसे लंबी नदी बेसिन है? तो ये कनाडा की सबसे लंबी नदी बेसिन है, यानी इसकी सहायक नदियों को मिलाकर इसका एरिया कनाडा में सबसे बड़ा है। कनाडा की सबसे लंबी नदी मैकेंजी ऐतिहासिक रूप से देखिए इस समय कम जल स्तर का अनुभव कर रही है, यानी वाटर लेवल इसका काफी लो जा रहा है, जो सीधे सीधे क्लाइमेट चेंज से हम इसे जोड़कर देख सकते हैं। देखिए ये कनाडा आपको पता है उत्तरी अमेरिका है, यानी नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, महाद्वीप है, वहां पर पड़ता है। और अगर बात करेंगे मिसिसिपी मिसौरी जो कि अमेरिका में नदी बहती है, उसके बाद ये उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप की दूसरी सबसे बड़ी नदी प्रणाली है। मैंने मैप भी डाला है, वहां पर आप इसको देख सकते हैं। ये आपकी मैकेंजी रिवर है और इस तरीके से पूरी ये फ्लो होती है। कृषि नेतृत्व पुरस्कार 2024 में किस राज्य ने बागवानी में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार 2024 जीता है? तो नागालैंड ने देखिए बागवानी के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार जीता है। एक चीज और चर्चा में है, ओवरऑल भारत में अभी सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य का पुरस्कार किसको मिला है? तो ओवरऑल देखेंगे तो महाराष्ट्र को अभी सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य का दर्जा पूरे भारत में दिया गया है और बागवानी यानी हॉर्टिकल्चर के क्षेत्र में नागालैंड को यह दर्जा मिला है। ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते हाल ही में खबरों में रहा, यह किसकी पहल है? तो यह रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स या रेलवे सुरक्षा बल की पहल है। पिछले सात सालों में रेलवे सुरक्षा बल ने नन्हे फरिश्ते नामक अभियान के दौरान काफी अच्छा काम किया है और इसमें सबसे आगे रहा है। इन्होंने 2018 से 2024 के दौरान लगभग चौरासी हजार एक सौ उन्नीस बच्चों को बचाया है। हाल ही में खबरों में रहा कटारागामा एसाला उत्सव किस देश में मनाया जाता है? तो कटारागामा एसाला उत्सव श्रीलंका का एक काफी फेमस उत्सव है। ठीक है, इसके अलावा देखिए अगर बात करें हम अभी और कुछ जो भारत में चर्चा में रहे, एक तो सबसे इंपॉर्टेंट है खारची पूजा। खारची पूजा आपका त्रिपुरा का एक उत्सव है। इसके अलावा बेहदी नखलम, ठीक है, बेहदी नखलम उत्सव मनाया गया, ये मेघालय का उत्सव है। ठीक है, मेघालय का ही एक उत्सव और अभी चर्चा में था वंगाला। वंगाला महोत्सव भी मेघालय में मनाया जाता है। इसके अलावा अंबुबाची मेला, ठीक है, अंबुबाची जो मेला है ये असम में मनाया जाता है। कामाख्या देवी मंदिर है असम में, वहां पर मनाया जाता है। इसके अलावा एक खीर भवानी मेला, ये जम्मू कश्मीर में आपका खीर भवानी मंदिर है, वहां पर मनाया जाता है। तो ये कुछ अभी फेस्टिवल अन्य चर्चा में रहे। तो यही देखिए आज के हमारे पंद्रह current affairs थे। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।